आपको क्या लगता है अगर सौ रुपये हो गया तो कितनी दिक्कतें आ सकती हैं?
हम तो गाड़ी खड़ी कर देंगे।
अब यही नहीं समझ में आ रहा है, या तो मर जाए ज़्यादा अच्छा है, या तो सोच रहे कोरोना ही हो जाए, कम से कम निपट जाएंगे, घर वालों को भी तसल्ली रहेगी, हमें भी रहेगी।
कि आपका ये कहना है कि पेट्रोल के दाम अगर बढ़ रहे हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है आपको?
ना ना मैम, क्यों नहीं प्रॉब्लम है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं जय भारत टीवी, मैं हूं आपके साथ आकांक्षा थापा। देश में जहां पर कोरोना की रफ्तार अब घटती जा रही है, वहीं अगर बात करें महंगाई की तो महंगाई ने रफ्तार पकड़ ली है। जी हाँ, बढ़ती महंगाई की वजह से लोगों को काफ़ी सारी परेशानियां झेलनी पड़ रही हैं। अब बढ़ती महंगाई को लेकर लोगों की क्या राय है, ये जानने के लिए आज हम यहाँ पर मौजूद हैं एक पेट्रोल पंप में, जहाँ पर उत्तराखंड में पेट्रोल बेचा जा रहा है चौरानवे रुपये प्रति लीटर के दाम पर। तो आइए जानते हैं जनता से कि बढ़ती महंगाई से क्या परेशानियां झेलनी पड़ रही हैं और पेट्रोल के दामों पर उनकी क्या विचारधारा है। पेट्रोल के दाम बढ़ रहे हैं तो उस पर क्या सोचना है आपका?
तो पेट्रोल के दाम तो दिन पर दिन बढ़ ही रहे हैं, इतनी महंगाई बढ़ रही है, गरीब आदमी खाएगा तो क्या खाएगा और कैसे गाड़ी में कितना पेट्रोल डलवा के कहाँ तक जाएगा। नॉर्मली गाड़ी चलानी उसने।
जैसे कई जगह पे पेट्रोल सौ रुपये हो गया है और उत्तराखंड में अभी अभी उत्तराखंड में चौरानवे बेचा जा रहा है, तो आपको क्या लगता है अगर सौ रुपये हो गया तो कितनी दिक्कतें आ सकती हैं?
हम तो गाड़ी खड़ी कर देंगे, गाड़ी चला ही नहीं पाएंगे। जब दिक्कतें तो आएंगे ही आएंगे। जहाँ आदमी जाए तो गाड़ी निकालता था अपने ड्यूटी जाने के लिए, साइकिल से जाएंगे।
अब सोचना पड़ रहा है, पेट्रोल के।
सोचना पड़ रहा है, बहुत ज़्यादा ही सोचना पड़ रहा है।
मैडम हमें तो पेट्रोल ही एक सौ बीस रुपये लीटर चल रहा, लोगों के लिए सौ है, हमारे लिए एक सौ बीस है।
अच्छा,
हाँ, तो कमाना खाना मुश्किल हो रखा, घर चलाना मुश्किल हो रखा। इस टाइम तो काम भी नहीं बता सकता, कहीं काम भी नहीं मिलेगा, क्या करे। गाड़ी की दिहाड़ी भी देनी है, घर भी चलाना है। अब यही नहीं समझ में आ रहा है, या तो मर जाए ज़्यादा अच्छा है, या तो सोच रहे कोरोना ही हो जाए, कम से कम निपट जाएंगे, घर वालों को भी तसल्ली रहेगी, हमें भी रहेगी।
जैसे महंगाई बढ़ रही है, पेट्रोल के दाम बढ़ रहे हैं, तो आपको कितनी प्रॉब्लम आ रही है?
मैम प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम है,
बजट में कुछ ऊपर नीचे सोचना पड़ रहा है गाड़ी चलाने से पहले।
हर हर फील्ड में प्रॉब्लम है मैम। यहाँ तो ऐसी कोई फील्ड नहीं है, जॉब की फील्ड हो, महंगाई की फील्ड हो, हर चीज़ में फील्ड में प्रॉब्लम है।
तो मतलब आपके आपका ये कहना है कि पेट्रोल के दाम अगर बढ़ रहे हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है आपको?
ना ना मैम, क्यों नहीं प्रॉब्लम है। आम आदमी के लिए तो प्रॉब्लम ही है। तेल का रेट डेढ़ सौ रुपये हो गया है, पेट्रोल भी सौ रुपये हो गया है, इनकम है नहीं आम आदमी की बिल्कुल भी, मैम प्रॉब्लम ही है।
पेट्रोल भी बहुत ज़्यादा महंगा हो गया है, तो इस पर आप बताइए क्या परेशानियां हो रही हैं आपको पेट्रोल के महंगे होने से?
मैम परेशानी तो बहुत हो रही है, लेकिन मैम मजबूरी में तो जाना पड़ेगा बाहर, हमें काफ़ी महंगा हो चुका है मैम।
तो मजबूरी में आपको भराना ही पड़ेगा अगर सौ रुपये भी हो गया आगे चल के।
जी मैम भरवाना पड़ेगा।
मैम मजबूरी है।
सर, जैसे पेट्रोल के दाम बढ़ रहे हैं, साथ साथ डीजल के भी दाम बढ़ रहे हैं।
बहुत ज़्यादा हो रहे हैं मैम।
आपने अभी भी डीजल भराया, बताइए क्या परेशानियां हो रही हैं? बढ़ती महंगाई के
मैम बहुत महंगा हो रहा, किराया कम मिल रहा, डीजल महंगा हो रखा, पड़ता कुछ खा नहीं रहा, बस ये है कि दाल रोटी चला रहे कुछ हिसाब से।
तो कोरोना के चलते महंगाई बढ़ी है, कुछ और परेशानियां?
परेशानी तो बहुत है मैम, क्या करें, महंगाई इतनी है। डीजल सौ के डीजल में कुछ होता नहीं, जाम में ही ख़त्म हो जाता है। दो सौ रुपये किराया मिलता है, फिर सौ का तेल डाल दो, खा पी के उसी में लग जाता है। घर तो हम कुछ बचा ही नहीं पाते, एक रुपये का फ़ायदा नहीं होता।
क्या लगता है सरकार को रेट कम करने चाहिए?
बिल्कुल करनी चाहिए मैम।
जो तेल के दाम है वो भी बढ़ रहे हैं, तो क्या परेशानियां हो रही है?
परेशानी मैम यही है, देखो एक जो नॉर्मल बजट होता है ना उसमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस आ जाता है। अब बंदा सोच के चलता है कि नब्बे रुपये के हिसाब से चल रहा था, अभी सौ हुआ है, उससे भी ऊपर हो जाएगा कुछ टाइम बाद। तो क्या है कि ना उसमें जो बजट होता है ना महीने का, वो बहुत ज़्यादा हिल जाता है।
ऊपर नीचे हो रहा है,
बस एक यही प्रॉब्लम है। और मेरे को यही समझ में आता है कि एकदम से हर हफ्ते पाँच सात रुपये कैसे बढ़ जा रहे हैं, एक आध रुपये तो ठीक है। और कांग्रेस के टाइम पे मैंने कभी नहीं देखा कि इतना इंक्रीज़ होता रहता है होता रहता है। ये तो हर हफ्ते ही पेट्रोल इंक्रीज़ हो रहा है, I don't know why.
तो सोच समझ के भराना पड़ रहा है पेट्रोल गाड़ी में।
बिल्कुल, अब क्योंकि मेरा जो भाई है वो थोड़ा दूर काम करता है, तो उसको बहुत बहुत ज़्यादा पापा को भी छोड़ने जाना पड़ता है। एस बी टी मेरे पापा भी वहीं काम करते हैं। तो मेरा तो यही है कि हफ्ते एक हफ्ते के अंदर ना भी करके हज़ार बारह सौ रुपये का तेल लग रहा है गाड़ी।
तो क्या लगता है कि जैसे दाम बढ़ गए हैं तो क्या एयर पोल्यूशन कम होगा? क्या लोग घर से बाहर निकलना कम करेंगे या साइकिल वगैरह चलाएंगे?
ऐसा मेरे को ऐसा कुछ नहीं लगता, क्योंकि आजकल की डेट में टू बी फ्रैंक मैं आपको साफ बता देता हूँ, कोई इतना पेन लेना नहीं चाहता है कि साइकिल पे चलेगा कुछ नहीं। उनको सबको ए सी चाहिए, स्कूटी चाहिए कि जल्दी से जल्दी इधर से उधर चले जाएँ, ट्रैवल कर सकें। साइकिल वगैरह यह है कि मोस्टली टेन परसेंट ही लोग होंगे जो उस चीज़ में सोच पाएंगे कि हाँ यार ऐसा कर सकते हैं, इसमें कुछ एनवायरनमेंट में फ़र्क पड़ेगा। पर नाइन्टी परसेंट ऐसे हैं कि मेरे को नहीं लगता वो कुछ करें।
बहुत बुरी हालत में है पब्लिक, बहुत स्ट्रेस में है, डेथ रेट बहुत ज़्यादा हुआ है कोविड की वेव में, लोग संभालने वाले नहीं रहे हैं। ये सब के बीच में महंगाई तो एक बहुत बड़ा इशू है। महंगाई तो एक ऐसा इशू बन चुका है कि अगर इसको सॉर्ट आउट नहीं करते हैं तो it is like a termite, it is like a cancer that is spreading in the the society. और इसको सिर्फ एक ही जो सरकार है वही कंट्रोल कर सकती है, और तो कोई कर नहीं सकता।
तो सरकार के लिए कोई अपील करना चाहेंगे आप?
सरकार के लिए एक ही अपील है, हालात उनके लिए भी टफ हैं, बट अगर ज़िंदगी में कभी भी किसी के साथ, आ, बच्चे के साथ, इवन बुज़ुर्ग के साथ कुछ होता है तो वो ऊपर वाले से दुआ करते हैं, भगवान से दुआ करते हैं। तो सरकार को भगवान ही मानती है लोग, तो सरकार से भी वो यही दुआ करती है कि हमारे को किसी तरीके से इसमें से निकाला जाए, बचाया जाए और महंगाई कम की जाए।
तेल के दाम भी हमारे देश में बढ़ते आ रहे हैं और उत्तराखंड में चौरानवे के दाम पे बेचा आ रहा है इस वक्त पेट्रोल। तो आ, क्या कहना है, क्या दिक्कतें आ रही है, समस्याएं क्या है?
दिक्कतें ये आ रही हैं मैडम कि अब जहाँ दस बार यूज़ करना पड़ती थी गाड़ी, अब बहुत ही ज़्यादा जब ज़रूरत होती है तब ही निकालनी पड़ती है गाड़ी। ये दिक्कत, सौ रुपये की लीटर बहुत होता महंगा तेल।
तो समझ के आप निकल रहे हैं
हाँ जी, और और क्या, जब साठ रुपये सत्तर पैंसठ रुपये लीटर था तब तो लोग इतना प्रदर्शन कर रहे थे, अब वो कहाँ गए हैं प्रदर्शन करने वाले? अब तो कोई भी नहीं दिखता है। सौ रुपये लीटर ये तेल हो गया है, दो सौ रुपये किलो सरसों का तेल है, अब कोई कहने सुनने वाला कुछ नहीं, सब मौन बैठे हुए हैं, कोई कुछ कहने वाला नहीं है। अब सौ रुपये लीटर तेल बढ़े, बीस तीस का एवरेज देते हैं। अगर पाँच किलोमीटर मेरा घर दूर है, तीन चक्कर लगा लो जी सौ रुपये का निकल, कमाई वैसे नहीं है, लॉकडाउन भी लगा हुआ है, कैसे मैनेज करेगा आदमी? अब मिडिल क्लास फैमिली के लिए तो सबसे ज़्यादा दिक्कत हो गई है।
कि पेट्रोल महंगा हो गया तो कितनी समस्याएं आ रही हैं। पेट्रोल की गाड़ी है, डीजल की गाड़ी है।
समस्या तो सारी समस्या है मैडम, जब इतना महंगा हो गया है, पेट्रोल महंगा कर दिया है, सवारी है नहीं है, लॉकडाउन लगा हुआ है। अब अगर यहाँ पे घूमने आते हैं टूरिस्ट तो हम लोग का काम भी लगता है, पेट्रोल बेशक महंगा हो जाता है। ऐसे में टूरिस्ट भी नहीं है, काम भी नहीं है, उधर से पेट्रोल महंगा हो गया है, बहुत बेरोज़गारी हो गई है मैडम। हम लोगों के लिए तो घर चलाना बहुत मुश्किल हो गया है।
देखिए, महंगाई एक ऐसी चीज़ है जिससे गरीब से गरीब और अमीर से अमीर भी अछूता नहीं है, क्योंकि आजकल जो है गाड़ियाँ गरीब के पास भी है और अमीर के पास भी है, चाहे वो महंगी हो या फिर सस्ती। इसलिए पेट्रोल के दाम जिस तरह कदर बढ़ रहे हैं उससे दिक्कतें दोनों ही वर्ग के लोगों को आई हैं। तो पेट्रोल के दाम और बढ़ती महंगाई को लेकर देहरादून की जनता की ये राय थी जो आज हमने आपको दिखाई। इसी तरीके की दिलचस्प खबरों के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहिए और हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फिलहाल मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।